क्या हमारे पास इंडिया font या कोई भी कैलीग्राफी font होगा तभी हम इस तरीके की डिज़ाइन करेंगे? ऐसा बिल्कुल नहीं है। चाहे हमारे पास कोई font हो या ना हो, अगर हमारे पास आइडिया है तो हम जिस तरीके का चाहे उस तरीके का डिज़ाइन तैयार कर सकते हैं। हाँ, इन सारे font की मदद से ये हो सकता है कि हमारा काम थोड़ा सा फास्ट हो, लेकिन उतना ही फास्ट होगा जितनी वो लोग डिज़ाइन करके रखे होंगे। बाकी अगर हम अपनी मर्ज़ी से बनाते हैं तो हम चाहे जैसा वैसा इसमें बना सकते हैं, इसमें कोई लिमिट नहीं है, font में आपको लिमिट मिल सकता है। तो आज की इस video में हम यही बात करने वाले हैं कि इस तरीके के subh vivah या कोई भी कैलीग्राफी डिज़ाइन हम किस तरीके से तैयार कर सकते हैं corel draw के अंदर। तो आप में से बहुत सारे लोग जानते होंगे कि यहाँ पे एक टूल है आर्टिस्टिक मीडिया। इस टूल के ज़रिए हम इस तरीके का डिज़ाइन बना सकते हैं, लेकिन ये बनाना थोड़ा सा टफ होता है, सारे लोग इसका यूज़ नहीं कर पाते। तो टेंशन लेने की कोई बात नहीं, अगर आप ये video देख रहे हैं तो आज के बाद आप इसे यूज़ करना बहुत ही आसानी के साथ जान जाएंगे और बहुत ही फास्ट आपका काम होने लगेगा। जैसे ही आर्टिस्टिक मीडिया टूल पे हम क्लिक करते हैं, ऊपर आप यहाँ पे देखेंगे तीन चार ऑप्शन दिखेंगे। पहला वाला जो प्रीसेट है इसमें आपको कुछ इस तरीके के दिखेंगे, जिनको आप सिलेक्ट करके और यूज़ करेंगे तो ये ऐसा बनेगा, यानी स्टार्ट इसका पतला से होगा, बीच में मोटा और लास्ट में फिर पतला हो जाएगा। पहला वाला लेंगे तो स्टार्ट ही मोटा से होगा और लास्ट में जाके पतला होगा, जैसा कि आप बहुत सारे डिज़ाइन देखते हैं। थोड़ा सा हम जूम करके एक बार आपको दिखा दे रहे हैं, डिटेल में video बना रहा हूं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए, कुछ इस तरीके से। लेकिन अब इसमें प्रॉब्लम क्या होती है कि अब जैसे ये बिल्कुल सीधा लिखा हुआ है, अगर हमको सीधा लिखना होगा तो ये थोड़ी सी दिक्कत करती है। जो माउस चलाने में बहुत मास्टर होंगे उनके लिए तो ये दिक्कत नहीं करेगा, लेकिन बाकी लोगों के लिए ये दिक्कत कर सकता है। तो प्रैक्टिस तो हमें करना ही पड़ेगा। आगे अभी और हम आपको ट्रिक बता रहे हैं, लेकिन पहले देख लेते हैं कि क्या-क्या है। उसके बाद दूसरा जो ऑप्शन है ब्रश, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे बहुत सारे ब्रश दिख जाएंगे और यहाँ पे artistic, calligraphy, object, scroll, sensual, splatter, symbol, tester, जो भी आप लेना चाहें ले सकते हैं। तो इसी ब्रश में आप देख सकते हैं यहाँ पे ये एक लीफ है, यानी कि पत्ती, और इसी से हमने ये वाला डिज़ाइन लिखा है subh vivah, बिल्कुल सेम, और उसी को यहाँ पे हमने कैलीग्राफी वाला पेन वाला इस्तेमाल कर दिया है और थोड़ा बहुत हमने डेकोरेट कर दिया है ताकि ये अच्छा लग रहा है। चलिए ये तो हो गया, आपको आइडिया लग गया कि कहाँ से और किस तरीके से इससे काम करना है, लेकिन बिल्कुल परफेक्ट, बिल्कुल सीधा किस तरीके से हम इससे काम करें, अब हम वो सीख लेते हैं। तो देखिए, बिना आइडिया के आप कोई भी काम नहीं कर सकते। सबसे पहले आपको subh vivah हिंदी में लिख लेना होगा। कोई भी font जो आप यूज़ करते हैं उस font में आप यहाँ पे subh vivah लिख लीजिए।
और इसको जितना बड़ा आप रखना चाहते हैं अपने मर्ज़ी से उतना बड़ा रख लीजिए, ठीक है, कुछ इस तरीके से। और इसको हम यहाँ से कलर थोड़ा सा हल्का कर देंगे। उसके बाद राइट क्लिक करके हम इसको लॉक कर देंगे ताकि ये हमें परेशान ना करे। अब हम कोई भी काम करेंगे तो ये यहीं पे पड़ा रहेगा। अब हो गया हमारा काम थोड़ा सा आसान। अब हमको क्या करना है, यहाँ पे आना है और फ्री हैंड टूल या फिर टू पॉइंट या बीजियर टूल, जिसमें भी आपको महारत हासिल है आप उसको ले सकते हैं। अब हमको यहाँ से सिर्फ और सिर्फ लाइन ड्रा करना है कुछ इस तरीके से। हम फ्री हैंड से आपको करके दिखा देते हैं, बाकी आपकी जिस पे मर्जी पेन टूल या जो भी आप लेना चाहें वो ले सकते हैं। इस तरीके से आपको करना है। बाद में अगर ये सीधा नहीं हो रहा है तो आप इसको सीधा भी कर सकते हैं, ठीक है। सेप टूल पे आएंगे, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से हम इसको सीधा कर लेंगे कुछ इस तरीके से। ऐसे ही इस पर क्लिक करके इसी तरीके से हमको पूरा लिख लेना है। और लिखने के बाद क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ इन सबको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद फिर हम आर्टिस्टिक मीडिया टूल पे आएंगे और यहाँ से जो हमको सिलेक्ट करना है वो सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे पॉइंट जो है ना इसको थोड़ा सा कम या ज़्यादा कर देंगे। आप देखिए हमने थोड़ा सा कम किया, ये एक ही बार में सब में उठा लिया। अब उसके बाद जब ये हो जाएगा तो थोड़ा बहुत अपने हिसाब से इसे जिधर चाहें उधर घुमा के और सेटिंग करके और डेकोरेट कर देंगे ताकि ये अच्छा दिखने लगे। तो इस तरीके से आप कोई भी कैलीग्राफी डिज़ाइन खुद अपने कंप्यूटर में बिना किसी font और बिना किसी अदर software के कर सकते हैं। और हाँ, अगर ये जो हमने तैयार किया है आपको चाहिए तो इसका आपको PNG फाइल भी मिल जाएगा और CDR file भी मिल जाएगा। आप दूसरे पे मेहनत करिएगा, इस पे हमने मेहनत ऑलरेडी कर दिया है। तो इसको डाउनलोड करने के लिए आप tr bahadurpur dot com visit करिए और वहाँ subh vivah logo लिख के सर्च करेंगे तो आपको ये मिल जाएगा। ये देखिए फ्री है बिल्कुल, आप यहाँ से डाउनलोड कर लीजिए और ये वाला भी यहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिए। और PNG में चाहिए तो आप टेक पी एन जी डॉट कॉम से ये PNG में भी डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग पेज मेकर या किस कोई और software यूज़ करते हैं तो उसमें coreldraw का फाइल ओपन नहीं होता, तो आप PNG लेके यहाँ से काम कर सकते हैं। अगर video अच्छा लगा है तो लाइक कर दें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अभी और भी बहुत सारे ट्यूटोरियल के video आने वाले हैं।